नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बीएचयू वर्ल्ड के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग TRADITIONAL GK और CURRENT AFFAIRS के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डील करेंगे, साथ ही उससे कुछ कनेक्टेड पॉइंट्स को डील करेंगे, जहां से हर साल एंट्रेंस में क्वेश्चन जो है वो कहीं ना कहीं घुमा फिरा के पूछा जाता है। चाहे आप बीए का एंट्रेंस दे रहे हो या एलएलबी का एंट्रेंस दे रहे हो या बीएड में जो ह्यूमैनिटीज ग्रुप का एंट्रेंस दे रहे हो या सीएचएस का क्लास नाइन्थ और इलेवेंथ का एंट्रेंस दे रहे हो या फिर आप पीईटी कोर्सेज में कुछ ऐसे कोर्सेज का एंट्रेंस दे रहे हो जहां पे GK जीएस पूछा जाता है, तो उनमें ये सारे प्रश्न हर साल देखने को मिलते हैं और इसी तरह के प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। सबसे विशेष बात यह कि सीएचएस वाले क्लास नाइन्थ और इलेवेंथ के जो बच्चे हैं वह सिर्फ बेसिक क्वेश्चन को देखेंगे, जैसे कि क्वेश्चन मैंने जो अरेंज किया है। डीप में जब जाएंगे तो वो उनको छोड़ देंगे क्योंकि उनके लिए वो इंपॉर्टेंट नहीं होने वाला है। क्योंकि जब मैं पॉइंट डील करूंगा, क्वेश्चंस को डील करूंगा, तो उससे कनेक्टेड फैक्ट को हिस्ट्री में ले जाऊंगा, उसको कनेक्ट करूंगा दूसरे क्वेश्चन से, तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट जो है नहीं होगा। चलिए आइए अपने वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले कि जो हम लोग आज बात करने जा रहे हैं इस वीडियो में, उसमें ये बात करेंगे कि कौन से व्यक्ति महत्वपूर्ण पदों पर बैठे हुए हैं, जैसे कौन क्या कहाँ, यानी कि कौन सा व्यक्ति किस पद पर आज देश में आसीन है, और यहां से हर साल क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा है कि भारत के पहले सीडीएस जो है वह कौन है। सीडीएस के बारे में आपने सुना होगा, काफी चर्चा में रहा है, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। तो भारत के पहले सीडीएस जो है वह है बिपिन रावत, और यहां से सीधे प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। अब जब हम सीडीएस की बात कर लिए तो उसके बाद सीडीएस से कनेक्टेड हमारा आर्मी चीफ होता है, यानी आर्मी चीफ थल सेनाध्यक्ष। तीन सेनाध्यक्ष भारत में होते हैं, तो कौन है भारत का सल थल सेनाध्यक्ष? तो जनरल मनोज मुकुंद नरवाने भारत के आर्मी चीफ हैं, यानी थल सेनाध्यक्ष हैं। अगर हम नेवल चीफ की बात करें, नौसेना अध्यक्ष भारत के कौन है, तो वह है एडमिरल करमवीर सिंह। और वहीं एयर चीफ की बात करें तो भारत के जो एयर चीफ है, वायुसेना अध्यक्ष हैं, वह है air marshal R K S Bhadauria. Hindi English किसी चीज की समस्या नहीं होगी लैंग्वेज की, क्योंकि मैं अगर वहां इंग्लिश में लिखा है तो हिंदी में उसको जरूर बोलूंगा, आगे कोई भी ऐसा फैक्ट आएगा तो। तो आप इस क्वेश्चन को अच्छे से ध्यान में रखेंगे क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन जो है पूछे जाने की संभावना है। दूसरा क्वेश्चन हमारा आरबीआई से संबंधित है। आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। प्रश्न तो बहुत सिंपल है कि आरबीआई के गवर्नर अभी वर्तमान में कौन थे। आंसर भी बहुत सिंपल है, शक्तिकांत दास। लेकिन जब आप इसको डील करेंगे तो यहां से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। बैंकर ऑफ बैंक्स किसे कहा जाता है? वह कहा जाता है आरबीआई को। आरबीआई एक केंद्रीय बैंक होता है, सीबीआई वाला नहीं।
एक केंद्रीय बैंक के रूप में ही आरबीआई काम करता है और यह बैंकों का बैंक होता है। कई बार प्रश्न पूछे गए इस तरह से कि बैंकर्स ऑफ बैंक जो है वह कौन सा बैंक है भारत का, तो भारत का बैंकर्स ऑफ बैंक जो है वह आरबीआई है। भारत का सेंट्रल बैंक कौन है, तो भारत का सेंट्रल बैंक भी जो है वह आरबीआई है। आरबीआई के बारे में कुछ ऐसे फैक्ट हैं जहां से क्वेश्चन और पूछे जाते हैं, जैसे कि इसकी स्थापना कब हुई, तो इसकी स्थापना हुई थी 1935 ईस्वी में। लेकिन ध्यान रहे कि आरबीआई 1934 के एक्ट के तहत बना है। अगर ये पूछा कि आरबीआई एक्ट कब लाया गया, तो यह लाया गया था 1934 में। लेकिन स्टैब्लिश्ड कब हुआ, तो यह हुआ स्टैब्लिश 1935 में। जब शुरू में यह बना था तो इसका कार्यालय जो है वह कोलकाता में, यानी इसका हेडक्वार्टर जो आरबीआई का था वह कोलकाता में था। लेकिन बाद में 1937 में बना कब था, 1935 में। तो 1935 में जो इसका हेडक्वार्टर था वह कोलकाता था, लेकिन 1937 में इसको परमानेंटली जो है वह मुंबई ट्रांसफर कर दिया गया और अभी भी जो है इसका कार्यालय हेडक्वार्टर मुंबई है। 1949 में जो है इसका नेशनलाइजेशन हो गया और उसके बाद पूरी तरह से यह भारत सरकार के स्वामित्व में है। हालांकि इंडिपेंडेंट संस्था है लेकिन यह भारत सरकार के स्वामित्व में है। तो ये आरबीआई से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट था। अब यहाँ थोड़ा सा एसबीआई के रजनीश कुमार अभी चर्चा में है, तो उनके बारे में जान लें कि एसबीआई के वर्तमान अध्यक्ष जो हैं वह रजनीश कुमार हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आरबीआई और बैंकों से संबंधित आपके एग्जाम के लिए था। अब आइए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। थोड़ा सा आपको जानकारी दे दें कि हमारी TEST SERIES जो है वो डिफरेंट कोर्सेज के लिए आ गई है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। स्कॉलरशिप टेस्ट को भी आप ज्वाइन करें जो कि 10 तारीख को होना है, और अधिक डिटेल में जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को विजिट करिए। चलिए हमारा तीसरा क्वेश्चन है कि इसरो के वर्तमान अध्यक्ष जो है वह कौन है। तो इसरो के वर्तमान अध्यक्ष हैं के शिवन। काफी चर्चा में रहे के शिवन करंट अफेयर के दृष्टिकोण से भी, और अब ट्रेडिशनल के दृष्टिकोण से हम चलिए जानते हैं कि इसरो का फुल फॉर्म क्या है। कई बार पूछा गया है। इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसके बाद हमारा दूसरा पॉइंट इससे संबंधित है, who is considered as the founding father of Indian space programme. Bharat में स्पेस प्रोग्राम का जो है जनक वह किसे माना जाता है, तो यह माना जाता है डॉक्टर विक्रम ए साराभाई को। डॉक्टर विक्रम ए साराभाई ने ही भारत में स्पेस जो रिसर्च होता है उसकी दिशा में अपना कदम सबसे पहले आगे बढ़ाया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, when was ISRO formed. ISRO की स्थापना कब हुई थी? तो इसरो की स्थापना जो है वह हुई थी 15 अगस्त 1969, 15 अगस्त 1969 को, 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसरो की स्थापना हुई। दूसरा प्रश्न है कि which is the first Indian satellite, भारतीय जो है उपग्रह पहला वह कौन सा है मैनमेड, तो यह है आर्यभट्ट। पहला उपग्रह जो कि भारत के द्वारा सैटेलाइट जो छोड़ा गया वह आर्यभट्ट था।
दोस्तों, इससे पहले भी TRADITIONAL GK के कुछ वीडियोस गए हैं, तो आप उस वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि आपके एंट्रेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारे वीडियो जो हैं वह बहुत महत्वपूर्ण हैं। तो आइए हम अगले उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त जो हैं वह कौन है, यानी कि chief election commissioner of India अभी वर्तमान समय में कौन है? तो इसका उत्तर है सुनील अरोड़ा। सुनील अरोड़ा भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। लेकिन अब इलेक्शन कमीशन से संबंधित कुछ और प्रश्न जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं, उसको देखिए। How many election commissioners are there in election commission, कितने इलेक्शन कमिश्नर होते हैं? हालांकि यह कई बार चेंज हुआ है, लेकिन अभी वर्तमान समय में तीन इलेक्शन कमिश्नर जो है वह है, एक होता है मुख्य चुनाव आयुक्त और उसके बाद दो जो है इलेक्शन कमिश्नर और होते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, who appoints the chief election commissioner. Chief election commissioner की नियुक्ति कौन करता है? तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की नियुक्ति जो है वह भारत के राष्ट्रपति, भारत के महामहिम प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करते हैं। In which year first general election was held, प्रथम आम चुनाव जो है वह कब आयोजित हुआ था? यह भी प्रश्न कई बार पूछा गया है। तो यह उन्नीस सौ इक्यावन में, 1951 में इंडिया में first time general election conduct करवाए गए थे। और अगला क्वेश्चन हमारा है, who was the first chief election commissioner of India, Bharat के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त जो है वह कौन थे? तो वह थे सुकुमार सेन। ये सारे क्वेश्चन जो है देखिए मैंने कलेक्ट किया कहां से, इलेक्शन कमिश्नर से, करंट अफेयर से, लेकिन फिर मैंने इसको ले गया TRADITIONAL GK के फॉर्म में, जहां से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और ये किसी एक सब्जेक्ट स्पेसिफिक के नहीं है, कोर्स स्पेसिफिक के नहीं है, ये ऐसे क्वेश्चन है जो कि हर एग्जाम में, हर एंट्रेंस में पूछ लिया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जो कि हमारा लोकसभा स्पीकर से संबंधित है। भारत के वर्तमान लोकसभा स्पीकर कौन है? तो भारत के वर्तमान लोकसभा स्पीकर है ओम बिरला, राजस्थान से इनका संबंध है, कोटा से शायद ये सांसद हैं। अब दूसरा प्रश्न यहाँ ये बनता है कि पहला लोकसभा स्पीकर जो था वह कौन था? तो फर्स्ट लोकसभा स्पीकर जो थे वो थे जीवी मावलंकर, गणेश वासुदेव मावलंकर। तो ये हमारे पहले लोकसभा स्पीकर थे। उसके बाद एक और प्रश्न यहां से ये बनता है कि who administers the oath affirmation of the speaker of Lok Sabha, यानी लोकसभा के जो स्पीकर होते हैं उसका शपथ कौन दिलवाता है? तो ध्यान रहे उसका शपथ कोई नहीं दिलवाता है, कोई स्पेसिफिक टेक्निकली जो है कोई ओथ सेरेमनी होता ही नहीं है, क्योंकि लोकसभा के जो स्पीकर होते हैं वह लोकसभा के मेंबर होते हैं और वह कोई स्पेसिफिक शपथ ग्रहण समारोह उनके लिए ओथ सेरेमनी आयोजित नहीं होता है। यहाँ पे कई लोग प्रेसिडेंट टिक कर देंगे और गलत हो जाएगा वो, तो इसका आंसर नन ऑफ दी जरूर रहेगा, उसमें कोई भी इनको शपथ नहीं दिलवाता है, इस चीज को आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद दो क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि कई बार पूछा गया है और काफी कंफ्यूजिंग है। पहला ये कि who calls the joint session of parliament, यानी संसद के संयुक्त सत्र की सत्र को आवाहन कौन करता है, बुलाता कौन है? तो याद रहे बुलाता भारत के राष्ट्रपति हैं, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बुलाते हैं, लेकिन वह उसकी अध्यक्षता कौन करते हैं? But it is presided by Lok Sabha speaker. Lok Sabha के स्पीकर के द्वारा इनकी अध्यक्षता की जाती है। आवाहन कौन करेगा? राष्ट्रपति, लेकिन बुलाएगा कौन? लोकसभा का स्पीकर। इस बात को आप ध्यान देंगे। लोकसभा का स्पीकर जो है सबमिट्स हिज रेजिग्नेशन टू, यह किसको अपना त्यागपत्र दे सकता है? तो यह दे सकते हैं डेप्यूटी लोकसभा के जो स्पीकर होंगे उनको अपना त्यागपत्र दे सकते हैं, और वाइस वर्सा डेप्यूटी लोकसभा के स्पीकर जो हैं वह अपना त्यागपत्र दे सकते हैं लोकसभा के स्पीकर को। अब राज्यसभा के स्पीकर के बारे में भी जान लीजिए। राज्यसभा के जो उपसभापति अभी हैं डेप्यूटी स्पीकर, वह है हरिवंश नारायण सिंह। आपको कमेंट बॉक्स में एक क्वेश्चन का उत्तर देना है कि राज्यसभा के सभापति जो है वह कौन है? उपसभापति तो हरिवंश नारायण सिंह है, सभापति कौन है? और ये एक फिक्स पद है, इसी पद पे बैठे व्यक्ति जो है हमेशा उसके सभापति होते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अभी भी हमारे कोर्सेस में एडमिशन जो है वो चल रहा है डिफरेंट कोर्सेज के लिए। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को विजिट करिए और आपको अगर इनरोल होना है तो इनरोल हो सकते हैं। हमारा छठा क्वेश्चन है कि भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है, यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी जो है वह है जस्टिस शरद अरविंद बोबडे। यह भारत के सैतालीसवें मुख्य न्यायाधीश हैं। 46 दो थे, कौन थे? रंजन गोगोई, अभी कुछ ही दिनों पहले वो रिटायर हुए। और फर्स्ट सीजीआई, यहां से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत के प्रथम सीजीआई जो है वह कौन है, तो वह थे जस्टिस हीरालाल जे सुन, सुंदास कानिया। हीरालाल जे कानिया, एच जे कानिया आपको ऑप्शन में अक्सर मिलेगा। तो हीरालाल जे कानिया जो है वह भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश थे। और सुप्रीम कोर्ट की स्थापना जो है उससे संबंधित कुछ फैक्ट जानिए। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना जो है वह 26 जनवरी 1950 को 1950 में हुआ था। इससे दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट ये क्वेश्चन ये यहाँ से ये राइज होता है कि which of the following article talks about the establishment of Supreme Court. Supreme Court के गठन के लिए किस अनुच्छेद में चर्चा की गई है? तो आर्टिकल 124, एलएलबी में जो बच्चे होंगे उनको डिटेल में जो है अनुराग सर पढ़ाए होंगे आर्टिकल 124 के बारे में। तो 124 अनुच्छेद जो है, अनुच्छेद 124 में सुप्रीम कोर्ट के गठन के बारे में जानकारी दी गई है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यह क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि भारत का सबसे पुराना जो हाई कोर्ट है वह कौन सा है? तो भारत का सबसे पुराना हाई कोर्ट जो है वह है high court of Calcutta. Calcutta का कोर्ट जो है कलकत्ता हाई कोर्ट भारत का सबसे पुराना हाई कोर्ट है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Who appoints the जजेस of Supreme Court? Supreme Court के जज की नियुक्ति जो है वह कौन करता है? तो प्रेसिडेंट इनकी नियुक्ति करता है। अब यहाँ एक चीज और इंपॉर्टेंट मैं आपको जोड़ दूं कि जो लोग, एक चीज ध्यान दीजिएगा, जहां भी जो नियुक्ति करता है उसी के पास इस्तीफा भी जमा होता है। ये कॉमन है, बहुत बहुत जो है ये कॉमन चीज है, तो इसको हमेशा ध्यान देंगे। तो जब अगर मैंने नियुक्ति बता दिया तो आप 99.9% ये मान के चलिए कि इस्तीफा भी जो है उन्हीं को सौंपा जाता है। अगर ये क्वेश्चन ये पूछ दिया कि सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं अपना इस्तीफा किनको देंगे, वह चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को नहीं देंगे, वो अपना इस्तीफा जो है भारत के राष्ट्रपति को देंगे, प्रेसिडेंट को देंगे, क्योंकि जो अथॉरिटी है, जो अपॉइंटिंग अथॉरिटी है वह प्रेसिडेंट है। चलिए सातवां क्वेश्चन हमारा कहता है, next question, who is the CEO of NITI Aayog? NITI Aayog के सीईओ जो है वह कौन है? चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, तो वह है अमिताभ कांत। नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या होता है? नीति का, तो नीति का फुल फॉर्म होता है the national institution for transforming India. ये थिंक टैंक है इंडिया का और इसमें जो है कई योजनाओं के क्रियान्वयन के लिए कार्य किया जाता है। नीति आयोग की स्थापना 2015 में हुई थी, 2015, थोड़ा सा यहाँ मिस्टेक है, इसको सही करेंगे कि 2015 में जो है नीति आयोग की स्थापना हुई थी 1 जनवरी 2015 ईस्वी को। और नीति आयोग के chairman, who is the chairman of NITI Aayog? NITI Aayog के चेयरमैन कौन होते हैं? तो नीति आयोग के चेयरमैन हमेशा भारत के प्रधानमंत्री होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम अपना बढ़ते हैं। देखिए अगर आप लोग बीएड की तैयारी कर रहे हैं तो प्रीवियस 10 ईयर के सॉल्यूशन जो है वो आप ले सकते हैं हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके। यूपीएससी के अध्यक्ष कौन है? यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। तो यूपीएससी के अध्यक्ष हैं अरविंद सक्सेना। यूपीएससी के बारे में चर्चा किस से किस आर्टिकल के बीच में है? तो आर्टिकल 320, 318 से लेके 323, 318 से 323 अनुच्छेद के बीच में जो है यूपीएससी के बारे में चर्चा है। इसकी स्थापना 1926 ईस्वी में ही हुई थी, यानी कि ब्रिटिश भारत में हुई थी। उस समय ये अलग नाम से स्थापित था, लेकिन आजाद होने के बाद इसका नाम कर दिया गया यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। अगला प्रश्न यहां से यह भी पूछा जाता है कि who selects the chairman and member of UPSC. Bharat के यूपीएससी जो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन जो है उसके मेंबर्स को और उसके चेयरमैन को, अध्यक्ष को कौन चुनता है? तो वह अपॉइंट करते हैं प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट के द्वारा वो सेलेक्टेड होते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट यूपीएससी से संबंधित था। हमारा नौवां क्वेश्चन है कि डीआरडीओ के अध्यक्ष अभी कौन है? डीआरडीओ के अध्यक्ष है जी सतीश रेड्डी और डीआरडीओ का फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation. इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में, 1958 में हुई थी। और आज का हमारा अंतिम सवाल है कि भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार NSA, national security adviser of India कौन है? काफी चर्चा में रहते हैं ये अजीत डोभाल। तो करंट अफेयर के दृष्टिकोण से ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो थोड़ा सा ट्रेडिशनल जान लीजिए कि फर्स्ट एनएसए कौन थे, तो वह थे ब्रजेश मिश्रा। अटल बिहारी वाजपेयी जी के शासनकाल में ये थे और काफी जो है यह चर्चित रहे ब्रजेश मिश्रा। जो लोग थोड़ी बहुत भी राजनीति की जानकारी रखते होंगे उनको ब्रजेश मिश्रा जी के बारे में पता होगा। दोस्तों ये था हमारा वीडियो TRADITIONAL GK और CURRENT AFFAIRS का मिक्सअप। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइए। साथ ही इस तरह के और वीडियो जो है मुझे लाने चाहिए। आपको अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और बोलिए कि कुछ ऐसे टॉपिक्स हमको सुझाइए जहां से आपको लगता है कि क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो मैं जरूर उन टॉपिक पे एक अच्छा वीडियो आपको बना के दूंगा। आप मुझे फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं hello dot Suraj one two one और ट्विटर पे at the rate Suraj B H U world पे फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलेंगे नए वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। मन लगा के पढ़िए, एंट्रेंस की तैयारी में लगे रहिए। ये बिल्कुल मत सोचिए कि एंट्रेंस एग्जाम कब होना है, जब भी होगा आप अपनी पढ़ाई की गति को बिल्कुल भी प्रभावित मत करिएगा, क्योंकि लगातार ये प्रश्न पूछा जा रहा है कि सर एंट्रेंस टलेगा तो नहीं। अगर टलेगा भी तो 10-15 दिन आगे पीछे होगा, आगे ही जाएगा, पीछे तो नहीं होगा, 10-15 दिन आगे जाएगा तो आपको ज्यादा टाइम मिलेगा, इस बात को आप ध्यान देंगे। इसलिए अपनी पढ़ाई को गति को लगातार बरकरार रखिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर अपने दोस्तों से शेयर करिए। मिलेंगे नए वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।